सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel defence point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके लिए एक बहुत ही अच्छी खबर हम आपके लिए लेकर के आए हैं। जी हां दोस्तों, इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा Navik GD, DB और Yantrik के 01/2022 बैच का इंटेक का जो स्टेज 2 का रिजल्ट है वो इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा आज जो है अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर डिक्लेयर कर दिया जा चुका है। तो अगर आप लोगों ने भी स्टेज 2 को दिया है और आपने भी अगर फिजिकल और डॉक्यूमेंट की प्रोसेशन को कंप्लीट किया है तो आप लोग जो है अपना रिजल्ट चेकआउट कर सकते हो। तो मैं आपको प्रोसेस बता देता हूं कि किस टाइप से जो है आपको इसको चेकआउट करना होगा। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कि अभी जो है मैं इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आया हुआ हूं। तो आपको जो है मैं यहाँ पे रिफ्रेश करके भी दिखा देता हूँ स्क्रीन। तो जैसे ही मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि पहली ही हेडिंग आपको दिख रही है कि ICG result of stage 2 CGEPT 01/2022 batch is declared। तो चलिए यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने जो है ये एक PDF खुल के ओपन हो जाती है। तो जैसे ही यहाँ पर जो है आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस और गाइडलाइन दी हुई है। तो सबसे पहले ऊपर लिखा हुआ है ICG CGEPT 01/2022 batch result, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई है इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। तो देखिए यहाँ पे कंडीशंस में क्या दे रखा है कि कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड फॉर स्टेज 3। अगर आप लोग जो है शॉर्टलिस्टेड हो जाते हो स्टेज 3 के लिए तो आपको जो है अपने स्क्रीन के ऊपर शो होगा कि congratulations you are shortlisted for stage 3, यानी कि आप जो है स्टेज 3 के लिए शॉर्टलिस्टेड हो चुके हो और आपको जो है वहां पर मार्क्स शो नहीं होंगे, ठीक है। और अगर आप लोग शॉर्टलिस्ट नहीं होते हो कि candidate not shortlisted for stage 3, तो आपको जो है वहां पर अपने मार्क्स दिखाए जाएंगे। साथ ही जो है आपको कट ऑफ और कैटेगरी भी देखने को मिल जाएगी कि आपकी कैटेगरी की जो है कट ऑफ कितनी रही है और कितने मार्क्स से आप बाहर हुए हो, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप लोग यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। तो इसके लिए लॉगिन करने के लिए आपको क्या करना है कि ये जो ब्लू कलर से आपको लिंक दी गई है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं इसके ऊपर तो आपको जो है यहाँ पर ये साइन अप पेज देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो है आप लोगों को अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड जो है फिलअप करके यहाँ पे लॉगिन कर लेना है और उसके बाद में जो है आपको स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग शॉर्टलिस्ट हो चुके हो और अगर पास हो चुके हो स्टेज 3 के लिए तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा congratulations you are shortlisted for stage 3। और अगर आप लोग शॉर्टलिस्ट नहीं होते हो तो आपको जो है वहां पर अपनी कैटेगरी के साथ में मार्क्स और कट ऑफ देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में यही खबर थी। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आप लोग शॉर्टलिस्ट हुए हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। काफी लोग जो है इंतजार कर रहे थे बहुत समय से कि इंडियन कोस्ट गार्ड का स्टेज 2 का रिजल्ट कब आएगा, तो आज जो है आ चुका है। आप लोग जो है चेकआउट कर सकते हो। मैं वीडियो के नीचे लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है।
और साथ ही आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग जो है इस बार वाले Indian Coast Guard Navik GD, DB और Yantrik एग्जाम 02/2022 बैच की तैयारी कर रहे हो तो अब आप लोग YouTube के अलावा मुझे जो है Unacademy के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो, जहां पर आप लोगों को Coast Guard Navik GD, DB और Yantrik एग्जाम की तैयारी के लिए हमारी फ्री स्पेशल क्लासेस देखने को मिल जाएगी, जो कि रोज़ दोपहर 3 बजे और 9 बजे होती है। तो इसके लिए प्ले स्टोर पे जाके Unacademy लर्नर ऐप को इंस्टॉल कीजिए, वहाँ पे रजिस्टर कीजिए और उसके बाद में डिफेंस की कैटेगरी में आप लोग मेरा यूज़र नेम सर्च करके जो है मुझे यहाँ पे फॉलो कर सकते हो, जिसके बाद आप लोगों को मेरी सारी क्लासेस के नोटिफिकेशन और अपडेट मिलते रहेंगे। लिंक जो है प्रोफाइल की आप लोगों को इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी गई है। दोस्तों पहली बार जो है क्लास को अनलॉक करने के लिए आप लोग हमारा Refferal Code DPYT10 उसको यूज़ जरूर से कीजिएगा, ठीक है। और किसी भी कोर्स को अगर आप परचेस करते हो तो आप लोग हमारा Refferal Code यूज़ कर सकते हो। तो thank you so much for watching this video. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एवरीवन।